नमस्कार, आज हम बात करेंगे अज्ञेय लिखित संस्मरण वसंत का अग्रदूत, अंतर्वस्तु और संरचना विषय पर। जैसा कि हम जानते हैं, अज्ञेय न केवल कवि, कथाकार, उपन्यासकार, नाटककार, निबंधकार थे, अपितु उन्होंने संस्मरण भी लिखे हैं। और अज्ञेय अपने संस्मरणों में अपने पूर्वज लेखकों, कवियों के प्रति भाव विगलित श्रद्धा लिखने के स्थान पर उनके प्रति हम सब पाठकों को विनयशील बनाते हैं, उनके लेखन के प्रति हम सबको जागरूक बनाते हैं और उनके लेखन में गहरे उतरने के लिए प्रेरित करते हैं। वे देव मूर्तियाँ नहीं गढ़ते, लेकिन वे यह अवश्य करते हैं कि उन सब अपने संस्कृतों के प्रति हमारे मन में थोड़ा अधिक स्नेह, थोड़ा अधिक आदर उत्पन्न कर देते हैं। स्वयं अज्ञेय ने अपनी उस पुस्तक की भूमिका में लिखा है, यह नहीं कि मेरे इस प्रयत्न के बिना उनकी स्मृति बनी न रहती, केवल यही कि अखबार और दूरसंचार के माध्यमों ने आज जिस नए प्रकार के काल का निर्णय किया है, एक बहुत छोटे से आयाम वाले वर्तमान का, जो स्वयं तो अति प्रकाशित है लेकिन जिसके आगे पीछे अंधेरा है, उस काल में जीने वालों के लिए ऐसे शलाका पुरुषों की प्रतिमाएँ भी धूल से ढक जाती है। स्मृति लेखा ने प्रतिमाएँ फिर से गढ़ी नहीं, केवल उन पर पड़ी धूल झाड़ने का एक अवसर मुझे दिया। ध्यान देने की बात है, अज्ञेय जो इशारा कर रहे हैं वो असल में हमारे दौर की आपाधापी और आत्ममुग्धता पर टिप्पणी कर रहे हैं, जहाँ लेखक समुदाय खुद अपने लिखे पर ही मुग्ध रहता है, वहीं अज्ञेय अपने इन पूर्वज लेखकों के प्रति, अपने इन पूर्वज लेखकों के अवदान के प्रति हम सबको संवेदनशील बनाते हैं। इस पुस्तक की भूमिका संस्कृत और हिंदी के प्रसिद्ध लेखक, मनीषी विद्वान पंडित विद्यानिवास मिश्र ने लिखी थी। पंडित विद्यानिवास मिश्र ने भूमिका में एक बड़ी अच्छी बात लिखी है जिसे मैं आपके सामने रखता हूँ।
उन्होंने लिखा, मैं इस संग्रह के माध्यम से भाई की तस्वीर भी पूरी होती है और इसी से स्मृति लेखा को आद्यंत पढ़ जाना मेरे लिए एक अपूर्व अनुभव था। श्रीमती नायडू को छोड़कर सभी को मैंने भी नज़दीक से देखा है, पर भाई की आँखों से देखने पर ये और अधिक नज़दीक हो गए हैं। भाई ने अपने बड़ों को प्रणति तो दी है, पर उन्होंने कहीं भी अतिरंजित प्रशंसा या कोरी स्तुति नहीं की है। जिस गुण को आलोकित किया है, इस भाव से किया है कि वह गुण मनुष्य मात्र का है, विशेष रूप से संवेदनशील मनुष्य का तो है ही। जिस दोष की बात की है उसे भी इस रूप में किया है कि वह सहज है, वह मनुष्य को मनुष्य बनाए रखता है। स्मृति लेखा ऐतिहासिक दस्तावेज नहीं है, पर स्मृति का विशिष्ट सर्जनात्मक उपयोग है। समकालीन साहित्य के इतिहास को एक नया चौखटा इस लेखा से मिलता है और इस दृष्टि से यह इतिहास रचना को एक नया आयाम देगा। यह इसकी एक गौण उपलब्धि है। इसकी मुख्य उपलब्धि तो यह है कि लेखक लेखक को कैसे देखता है, बस इसे देखने को आप देखते रहें, आपकी आँखें नम हो जाएँगी। विद्यानिवास मिश्र जहाँ आँखों को नम होने की बात कर रहे हैं, असल में वे उसी बात को दोहरा रहे होते हैं कि हम नई पीढ़ी के पाठकों को अपनी पुरानी और अग्रज पीढ़ी के प्रति कैसा विनयशील और कैसा आ, होना चाहिए कि हम उनसे उनके अवदान को ग्रहण करने के योग्य हो सकें। इस निबंध जिसका शीर्षक है वसंत का अग्रदूत, इस निबंध के शीर्षक से ही इंगित होता है कि यह हिंदी के सुप्रसिद्ध कवि पंडित सूर्यकांत त्रिपाठी निराला पर लिखा गया है। निराला जी पर लिखे गए इस संस्मरण पर बात करने से पहले जरा सा अज्ञेय के रचनात्मक व्यक्तित्व की तरफ इशारा करूंगा। अज्ञेय स्वयं हिंदी के बहुत बड़े कवि, कथाकार, उपन्यासकार थे, निबंधकार थे। उनकी अनेक पुस्तकों पुस्तकें प्रकाशित हुई। उन्हें साहित्य अकादमी और भारतीय ज्ञानपीठ जैसे बड़े पुरस्कार प्राप्त हुए। यही नहीं, उन्हें हिंदी में एक नई काव्यधारा का प्रणेता भी माना जाता है। उनके संपादन में आए तार सप्तक, जो कि आगे क्रमशः दूसरा सप्तक, तीसरा सप्तक और तीसरा और चौथा सप्तक के नाम से भी आगे प्रकाशित हुए थे। इन सप्तक ग्रंथों के माध्यम से उन्होंने हिंदी काव्य के क्षेत्र में एक सर्वथा नई हलचल उत्पन्न की थी। यही नहीं, अज्ञेय उन लोगों में से थे जो साहित्य के रूढ़ प्रारूपों से संतुष्ट होकर मौन रह जाना ठीक नहीं समझते थे, बल्कि वे साहित्य के गौण रूपों की तरफ भी लगातार कुछ न कुछ करते रहना आवश्यक समझते थे। उनकी अनेक पुस्तकें, चाहे वे भाव व्यंजक निबंध हों, चाहे वे टिप्पणी परक छोटे छोटे लघु निबंध या संस्मरण हो या यात्रा वृत्तांत हो, कथेतर के संबंध में भी अज्ञेय का अवदान लगभग उसी कोटि का है जिस कोटि का काव्य या कथा का अवदान अज्ञेय का माना जाता है। अब मैं वसंत का अग्रदूत पुस्तक पर आता हूँ और थोड़ा सा इस पुस्तक के परिचय के बारे में एक दो बातें और। जैसा कि मैं, जैसा कि अभी अभी हम जान चुके हैं कि स्मृति लेखा पुस्तक जिसके लेखक अज्ञेय थे और जिसकी भूमिका विद्यानिवास मिश्र ने लिखी थी, दूसरे संस्करण की भूमिका से पहले अज्ञेय की एक टिप्पणी थी जिसका मैंने, जिसके एक अंश का पाठ मैंने अभी आपके सामने किया था। इस पुस्तक का प्रकाशन 1982 में हुआ था और ध्यान देने की बात यह है कि अज्ञेय के ये संस्मरण ठीक उस पारंपरिक अर्थ में नहीं है जहाँ किसी व्यक्ति विशेष के व्यक्तित्व और आभा की छाया में लेखक उन्हें याद करता है। अज्ञेय यहाँ स्मृति का सर्जनात्मक उपयोग करते हुए इन्हें मूल्यांकन परक बना देते हैं। विभिन्न अवसरों पर लिखे गए ये संस्मरण स्मृति लेखा के शीर्षक से पुस्तकाकार प्रकाशित हुए, तब पंडित विद्यानिवास मिश्र ने इस पुस्तक की भूमिका भी लिखी थी। और ये संस्मरणों के बारे में भी एक छोटी सी बात कि संस्मरण केवल किसी व्यक्ति पर लिखते हुए उसकी जीवनी या लिखने लेखक की स्वयं अपनी आत्मकथा जैसा नहीं होता है, अपितु संस्मरण में लेखक जो खुद देखता है और जिसका वह अनुभव, जो जिसका अनुभव संसार उसके संसार में सम्मिलित हुआ है, उन्हीं तमाम चीज़ों का वर्णन लेखक संस्मरण संस्मरण में करता चलता है। और जाहिर है जब वह वर्णन करेगा तो उस वर्णन में उसकी अपनी अनुभूतियाँ, उसकी संवेदनाएँ, उसके अपने निजी स्पर्श भी शामिल होते जाएंगे। कभी-कभी संस्मरण हमें निबंधकार निबंध के जैसे भी लगते हैं, कभी-कभी कहानी के जैसे भी लगते हैं और रेखाचित्र तो लगते ही हैं। संस्मरण जैसी विधा की यही विशेषता है कि वहाँ विधाओं का संगुम्फन या ये कहें कि अंतर्लेपन होता रहता है। थोड़ा ज़्यादा जगहों के बारे में लिख देंगे तो वह यात्रा वृत्तांत बन जाएगा और जिस व्यक्ति पर संस्मरण लिखा जा रहा है उस व्यक्ति के व्यक्तित्व की रेखाएं कुछ ज़्यादा सघन हो गई, कुछ ज़्यादा रंगीन हो गई तो रेखा चित्र भी बन सकता है। अब निराला जी पर लिखे गए इस संस्मरण पर मैं आता हूँ। इस संस्मरण का प्रारंभ होता है एक विचित्र सी घटना से। घटना यह थी कि 1940 में विश्व भारती, जो कि विश्व गुरु, कवि गुरु रविंद्रनाथ ठाकुर की संस्था थी, वहाँ से प्रकाशित होने वाली किसी एक पत्रिका में अज्ञेय का एक निबंध छपा था, अज्ञेय का एक लेख छपा था और उस लेख में कहीं यह ध्वनि थी कि निराला इज़ डेड. तो निरा, इस ध्वनि के बाद, इस ध्वनि के वजह से ज, हो सकता है, संभव है कि अज्ञेय ने अपनी युवकोचित उत्साह में या अज्ञेय ने अपने जिसे कहना चाहिए कि एक नई पीढ़ी के उत्साह में निराला के संबंध में कुछ बातें ऐसी लिख दी, लेकिन बाद में इस पूरे संस्मरण को पढ़ते हुए यह स्पष्ट दिखाई देता है कि स्वयं अज्ञेय को उस बात का गहरा प्रायश्चित रहा। घटना कुछ इस तरह से होती है कि जब वे निराला से मिलने के लिए शान जा रहे थे तो उन्हें कोई एक व्यक्ति मिले जिन्होंने अज्ञेय को लगभग धमकी भरे स्वर में कहा कि आपने निराला के संबंध में ऐसा कैसे लिख दिया। अज्ञेय ने उन्हें कहा कि आप पहले निबंध मेरा लिखा हुआ पढ़ लीजिए, उसके बाद हम बात करेंगे। बहरहाल निराला के व्यक्तित्व का जैसा चित्रण इस संस्मरण में देखने को मिलता है, पढ़ने को मिलता है, वैसा निराला पर लिखे गए दूसरे संस्मरणों में न हो यह कहना तो अनुचित होगा, लेकिन अज्ञेय के देखे में कुछ खास है, अज्ञेय के देखे में कुछ विशिष्ट है, और वह विशिष्ट यह है कि यह एक बड़े कवि का एक बड़े कवि को देखना है। और दूसरी बात यह है कि यहाँ इन दोनों कवियों के बीच में किसी तरह की प्रतिस्पर्धा नहीं है, किसी तरह की ईर्ष्या या किसी तरह की प्रतिद्वंद्विता नहीं है, अपितु एक अग्रज पीढ़ी के कवि को नई पीढ़ी के कवि का जैसे एक प्रणति है, सम्मान है, आदर है। एक इस संस्मरण में मोटे तौर पर दो तीन घटनाएँ हमको देखने को मिलती है। जो पहली घटना है वह याद रखने जैसी है। निराला से मिलने के लिए गए अज्ञेय और वहाँ उन्होंने देखा कि निराला जी के साथ उग्र बैठे हुए हैं। उग्र यानी पांडे बेचैन शर्मा उग्र, और बेचैन शर्मा उग्र और निराला दोनों वहाँ बैठकर संध्या का समय है, वे अपना संध्या के समय के अनुसार कुछ खा पी रहे थे। तो उस खाने पीने पर भी पहले उग्र ने एक तीखी और जिसे ये कह सकते हैं कि एक लगभग ललकारती सी टिप्पणी अज्ञेय की तरफ की। अज्ञेय ने उस टिप्पणी को शालीनता से सहन किया और शालीनता से उसका उत्तर भी दिया। लेकिन जो खास बात थी वो खास बात यह कि उग्र जी ने निराला जी से कहा कि ये अज्ञेय हैं और जब अज्ञेय ने उनसे नमस्कार किया तो नमस्कार करने के बाद में अज्ञेय लिखते हैं, मैं उस अंश को जरा सा आपके सामने रखता हूँ। निराला जी ने एक बार फिर से सिर से पैर तक मुझे देखा। मेरे नमस्कार के जवाब में केवल कहा, बैठो। मैं बैठने ही जा रहा था कि एक बार फिर उन्होंने कहा, सीधे खड़े हो जाओ। मुझे कुछ आश्चर्य तो हुआ, लेकिन मैं फिर सीधा खड़ा हो गया। निराला जी भी उठे और मेरे सामने आ खड़े हुए। एक बार फिर उन्होंने सिर से पैर तक मुझे देखा, मानो तौला, और फिर बोले, ठीक है। फिर बैठते हुए उन्होंने मुझे भी बैठने को कहा। मैं बैठ गया तो मानो स्वगत से स्वर में उन्होंने कहा, डौल तो रामविलास जैसा ही है। रामविलास, डॉक्टर रामविलास शर्मा, यानी कि, पर उनके गहरे स्नेह की बात मैं जानता था, इसलिए उनकी बात का अर्थ मैंने यही लगाया और किसी क्षेत्र में न सही, एक क्षेत्र में तो निराला जी का अनुमोदन मुझे मिल ही गया है। मैंने यह भी अनुमान किया कि मेरे लेख की रिपोर्टें, अज्ञेय इन्वर्टेड कॉमा में लिख रहे हैं, उद्धरण चिन्ह में लिख रहे हैं, रिपोर्टें अभी उन तक नहीं पहुँची या पहुंचाई गई हैं। बाद में आ, जो दूसरी भेंट है आ, उस वो बड़ी रोचक और बड़ी मनोरंजक सी घटना है। आ, उस घटना में यह है कि शिव मंगल सिंह सुमन, जो कि हिंदी के जाने माने प्रसिद्ध कवि थे, उनके साथ सुबह सुबह किसी दिन अज्ञेय जी निराला जी के घर जाते हैं मिलने के लिए। होता यह है कि अज्ञेय बार बार सुमन जी से आग्रह करते हैं कि जल्दी तैयार हो जाएं और जल्दी हमें उनके घर जाना चाहिए, लेकिन शिव मंगल सिंह सुमन तैयार होने में, पूजा पाठ में इत्यादि तमाम कार्यों में बहुत अधिक समय लगा देते हैं और जब वे दोनों मिलने के लिए जाते हैं तब तक निराला अपने भोजन की तैयारी करना शुरू कर चुके होते हैं। जब वे दोनों वहाँ मिलने जाते हैं निराला जी से, तो निराला उन्हें निराला जी उस वक्त जो निराला जी का रूप होता है वह अविस्मरणीय है। निराला जैसा कि पाठक जानते हैं, अकेले रहते थे और कुछ कुछ साधु साधुओं की तरह से रहते थे, कुछ कुछ उनके उनको स्मृति भ्रंश जैसा भी हो चला था। निराला उस समय अज्ञेय जी बताते हैं केवल कॉपीन पहने हुए थे, यानी कि लंगोट से भी छोटा वस्त्र उन्होंने धारण किया हुआ था और पूरे शरीर पर कुछ नहीं था। जैसे ही ये दोनों वहाँ पहुँचे तो इनको वहाँ अपने घर आया देखकर निराला अंदर कमरे में जाते हैं, तहमद लगाकर आते हैं और कंधे पर अंगोछा भी रखते हैं। दोनों बात करते हैं। शिवमंगल सिंह सुमन थोड़ा अधिक उत्साह में हैं, अज्ञेय थोड़ा गंभीरता से बात करते हैं। लेकिन हाँ, यहाँ कुछ कुछ बातें रोचक होती हैं और यह होता है कि निराला के, निराला इन दोनों लोगों के आग्रह करने पर अपने तब नए नए प्रकाशित हुए कविता संग्रह अर्चना की प्रति इनको भेंट करते हैं। और भेंट करते वक्त अज्ञेय जी के लिए जब उन्होंने जो किताब में लिखा है, अर्चना के अंदर वाले पुट्ठे पर जो लिखा है, उसे मैं आपके सामने रख रहा हूँ। अंग्रेजी में निराला ने लिखा था, to Ajney the poet, writer and novelist in the foremost rank. और आगे उन्होंने अपना साइन करने की बजाय एन आई लिखकर बिंदी लगा दी और तारीख लिख दी अठारह पाँच इक्यावन। निराला के जो पाठक हैं, निराला जी के साहित्य से और उनके जीवन से जो परिचित हैं, वे जानते हैं कि निराला जी अपने जीवन के अंतिम दो दशकों में स्मृति दोष के भी शिकार हो चले थे और वे बार-बार उन्हें उन्हें वे कुल मिलाकर उन अर्थों में सामान्य मनुष्य नहीं रह गए थे जिन अर्थों में हम सामान्य मनुष्य को जानते समझते हैं। बार-बार इस घटना में, इस मुलाकात में भी, जिस मुलाकात में शिवमंगल सिंह सुमन अज्ञेय जी के साथ थे, इस मुलाकात में भी बार-बार निराला एक ही बात कहते हैं, Nirala is dead, I am not Nirala. और ऐसा होता था कि निराला जब इस अवस्था में होते थे तो वो अंग्रेजी में बोला, बोलना शुरू कर देते थे। इस, इसी प्रसंग में एक जगह अज्ञेय ने जो लिखा है, निराला ने मुझसे पूछा, तुम कुछ लिख रहे हो? मैंने टालते हुए कहा, कुछ ना कुछ तो लिखता ही हूँ, लेकिन उससे संतोष नहीं है, वह उल्लेख करने लायक भी नहीं है। निराला ने कहा, तुम जो लिखते हो वह मैंने पढ़ा। इस पर सुमन ने कुछ उमक कर पूछना चाहा था, अरे निराला जी, आप अज्ञेय का लिखा हुआ भी पढ़ते हैं? मैंने पीठ में चिकोटी काटकर सुमन को चुप कराया और अचरज यह है कि वह चुप भी हो गए। शायद निराला की बात सुनने का कुतूहल जयी हुआ। निराला का कहना जारी रहा, तुम क्या करना चाहते हो वह हम सब समझते हैं। थोड़ी देर रुक कर और हम दोनों को चुपचाप सुनते पाकर उन्होंने बात जारी रखी। इसी घटना में, इसी मुलाकात में यह हुआ कि अपने घर कोई मेहमान आया है तो निराला ने इन दोनों के लिए कटहल की भुजिया एक प्लेट में लाकर रखी और उस भुजिया को अज्ञेय ने लिखा है कि इस तरह से रखा हुआ था कि आधी आधी अलग अलग से रख दी थी ताकि कोई एक दूसरे के हिस्से की खा ना जाए। इस भुजिया को देखकर सुमन जी ने कहा कि आ, सबसे पहले ये हुआ कि निराला ने आग्रह किया कि निराला जी ये लोग बोले, ये दोनों लोग बोले कि आप भी लीजिए। तो निराला जी ने कहा कि सुमन, यहाँ का अंश मैं पढ़ के आपके सामने रखता हूँ। सुमन ने फिर भी हट करते हुए कहा, लेकिन निराला जी, यह तो आपका भोजन था, अब आप क्या उपवास करेंगे? निराला ने स्थिर दृष्टि से सुमन की ओर देखते हुए कहा, तो भले आदमी, किसी से मिलने जाओ तो समय असमय का विचार भी तो करना होता है। और फिर थोड़ा घुड़क कर बोले, अब आए हो तो भुगतो। यह है निराला का आतिथ्य। आप इस संस्मरण को पढ़ेंगे तो ये पाएंगे कि एक फक्कड़ मनमौजी किंतु वत्सल निराला के दर्शन अज्ञेय के इस संस्मरण में होते हैं। और यह वत्सल निराला जो है, जो जमाने से रूठा हुआ है, जो अपने ऊपर हुई असंख्य चोटों से घायल है, लेकिन फिर भी उसका मनुष्य, फिर भी उसका स्नेह कम नहीं हुआ है। तीसरी जो घटना इस संस्मरण में है वह यह है कि मेरठ में 1940 के आसपास कोई हिंदी साहित्य परिषद का एक आयोजन हुआ जिसमें अज्ञेय जी ने निराला जी को बुलाया था और वहाँ होमवती देवी जी के घर पर इन्हें ठहरने के लिए आग्रह किया गया था। और इस घर में ठहरने की इस घटना के संबंध में थोड़ा सा होमवती जी को डर था, थोड़ा सा इन सब लोगों को भी डर था कि निराला ठहरे फक्कड़ किस्म के आदमी और उनका जीवन भी कुछ कुछ अराजक सा हो चला है, कहीं ऐसी कोई अप्रिय घटना ना हो जाए। लेकिन यह होता है कि जब होमवती जी उनको ध्यान से देखती हैं, उन अपने अपने मेहमान को देखती करती हैं, तो होमवती जी की ही टिप्पणी थी कि शिष्ट आचरण का संस्कार बड़ा प्रबल है निराला जी के भीतर। तो खुद अज्ञेय जी ने भी इस बात को दोहराया है। इसी संस्मरण में एक जगह जब मेरठ वाले प्रसंग में ही निराला ने लिखा है कि प्राचीन काल में काव्यवाचक जैसे भी रहे हों, मेरे युग में तो निराला जैसा काव्यवाचक दूसरा नहीं हुआ। और यहाँ निराला के काव्य पाठ को सुनते हुए अज्ञेय के मन में जो सबसे बड़ा खेद है वह खेद यही है कि हमारे पास तब टेप रिकॉर्डर नहीं था, अगर होता तो हम निराला की कविताओं को हमेशा के लिए सुरक्षित रख लेते। इस इस संस्मरण का एक आखिरी अंश है जिसे मैं आपके सामने पढ़कर अपनी बात को समाप्त करूंगा। अज्ञेय लिखते हैं, रघुवीर सहाय ने लिखा है, मेरे मन में पानी के कई संस्मरण हैं। निराला के काव्य को अजस्र निर्जर मानकर मैं भी कह सकता हूँ कि मेरे मन में पानी के अनेक संस्करण हैं।
अजस्र बहते पानी के, फिर वह बहना चाहे मूसलाधार वृष्टि का हो, चाहे धुआंधार जलप्रपात का, चाहे पहाड़ी नदी का। क्योंकि निराला जब कविता पढ़ते थे तब वह ऐसी ही वेगवती धारा सी बहती थी। किसी रोक की कल्पना भी तब नहीं की जा सकती थी। सरोवर सा ठहराव उनके वाचन में अकल्पनीय था और क्योंकि पानी के अनेक संस्करण हैं, इसलिए उन्हें दोहराऊँगा नहीं। उन्हीं दिनों के आसपास उनसे और भी कई बार मिलना हुआ। दिल्ली में वह मेरे यहाँ आए थे और दिल्ली में एकाधिक बार उन्होंने मेरे अनुरोध किए बिना ही सहज ही उदारतावश अपनी कई कविताएँ सुनाई। फिर इलाहाबाद में भी जब तब मिलना होता, पर कविता सुनने का ढंग का अवसर केवल एक बार हुआ, क्योंकि इलाहाबाद में धीरे धीरे एक अवसाद उन पर छाता गया था, जो उन्हें अपने परिचितों के बीच रहते भी उनसे अलग करता जा रहा था। पहले भी उन्होंने गाया था, मैं अकेला देखता हूँ आ रही मेरे दिवस की सांध्य बेला, जानता हूँ नदी झरने जो मुझे थे पार करने कर चुका हूँ, हंस रहा यह देख कोई नहीं भेला, अथवा स्नेह निर्जर बह गया है, रेत सा तन रह गया है, बह रही है हृदय पर केवल अमा, मैं अलक्षित हूँ यह कवि कह गया है। लेकिन इन कविताओं के अकेलेपन अथवा अवसाद का स्वर एक संचारी भाव का प्रतिबिंब है, जिससे दूसरे कवि भी परिचित होंगे। इसके अनेक वर्ष बाद बांधो न नाव इस ठाव बंधु, पूछेगा सारा गाँव बंधु का अवसाद मानो एक स्थायी मनोभाव है। पहले का स्वर केवल एक तात्कालिक अवस्था को प्रकट करता है, जैसे और भी पहले की सखी वसंत आया अथवा सुमन भर न लिए सखी वसंत गया आदि कविताएँ तत्कालीन प्रतिक्रिया अथवा भावदशा को दर्शाती है, लेकिन अर्चना और उसके बाद की कविताओं में हताश अवसाद का जो भाव छाया हुआ दिखता है वह तत्कालीन प्रतिक्रिया का नहीं, जीवन के दीर्घ प्रत्यावलोकन का ही परिणाम है। कहना न होगा कि अज्ञेय ने अपने इस पूर्वज अग्रज कवि के संबंध में जो यह संस्मरण लिखा है, वह संस्मरण हिंदी के उन संस्मरणों में प्रथम पंक्ति में गिना जाएगा जिन संस्मरणों में अक्सर कोई एक कवि या लेखक किसी दूसरे कवि या लेखक को प्रेम से, श्रद्धा से, आदर से और स्नेह के साथ याद करता है। अज्ञेय की इस कृति में जैसी प्रतिमा का निर्माण, निराला की जैसी प्रतिमा का निर्माण हुआ है, वैसी प्रतिमा का निर्माण संस्मरण विधा के लिए न केवल महत्वपूर्ण है बल्कि एक उपलब्धि जैसा है। कला की दृष्टि से, मूल्य की दृष्टि से यह संस्मरण निश्चित रूप से एक बेजोड़ कृति कहा जाएगा। धन्यवाद।